हेलो Friends, मैं devill yadav आप सभी का स्वागत करता हूं। तो Friends, हम इस में बात करने वाले future perfect continuous tense के बारे में। इससे पहले हमने प्रेजेंट, पास्ट और future के जो बाकी बचे हुए रूल्स हैं उनको कवर कर लिया है और ये translation का लास्ट वीडियो है। ये मैं एक translation सीरीज़ थी, उसका ये लास्ट वीडियो है। आप अगर इन सभी वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर translation hindi to english मिल जाएगा। वहाँ से आप इन सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं और अपनी translation को मजबूत या स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। इसमें हम सबसे पहले बात क्या करने वाले हैं ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ रूल्स देखेंगे कि क्या जनरली रूल फॉलो होता है। उसके बाद यहाँ पे एक गोल्डन वो क्या है क्या फॉर्मेट बताऊंगा आपको, अगर आप इसको पकड़ लेते हो तो इसके बाद आपको translation करने में किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट क्या है कि हम कुछ translation करके भी देखने वाले हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो किसका हमने translation किया हुआ है। बट इस टाइम कुछ आ, एक अलग सा ट्विस्ट है, और ट्विस्ट ये है कि इसमें मैंने कुछ गलतियाँ करी हुई हैं जानबूझ के। वो गलतियाँ हम सब मिल के फाइंड आउट करेंगे और we will try to find out where is the mistake. यहाँ पे कहाँ पे गलती है हम पता करेंगे, उसके बाद will make them correct. उसके बाद हम इसको जो है करेक्ट करने वाले हैं। उससे क्या होगा कि आप कभी भी translation करोगे तो आपको गलती पता रहेगी, अच्छा हम कहाँ पे गलती कर सकते हैं, तो नेक्स्ट टाइम जो आप इसका ध्यान रखोगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए future है, perfect है, कॉन्टिन्यूअस है, तीन चीज़ है। future है तो future में गा गे गी तो आना ही है, जैसे गा गे गी, और कॉन्टिन्यूअस है तो रहा है, रही है, रहे, रहा, रही और रहे आना भी नॉर्मल है। अगर इन दोनों को हम कंबाइन करके देखेंगे, दोनों को मिला के देखेंगे तो रहेंगे, रहेगी, रहूँगा, रहेंगे, ऐसा बन जाता है। बात यहाँ पे perfect की होती है तो perfect यहाँ पे इस सेंस में होता है। जैसे कि एग्जांपल देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको perfect बताता हूँ। यहाँ पे आप देखिए एग्जाम्पल है, लड़के चार बजे से तालाब में तैरते रहे होंगे, चार बजे से तालाब में तैरते रहे होंगे। देखिए यहाँ पे क्या किया जा रहा है, यहाँ पे रहे होंगे एक उम्मीद लगाई जा रही है कि अच्छा ये काम हो रहा होगा, और एक पॉइंट पे जाके देखा जा रहा है, जैसे चार बजे से देखा जा रहा है। तो इसीलिए यहाँ पे जब हम किसी पॉइंट पे जाके किसी चीज़ को देखते हैं, इसलिए हम यहाँ पे perfect का यूज, इसको जो है perfect है, तो हम पॉइंट पे जाके बात करने वाले हैं। तो जैसे इसमें future भी हो गया, perfect भी हो गया, कॉन्टिन्यूअस भी हो गया। वैसे अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एग्जांपल देख लेते हैं। तो यहाँ पे वे दो घंटे तक खेलते रहेंगे, इस टाइप के जो वाक्य हैं आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है इसमें, इंपॉर्टेंट ये होता है जैसे दो घंटे दिया हुआ है, चार बजे से दिया हुआ है, और कुछ एग्जांपल्स और देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे एक मिल जाएगा आपको, वह दो वर्षों से दिया हुआ है। तो हमें क्या होता है कि इन सभी के लिए से यहाँ पे भी आ रहा है, से यहाँ पे भी आ रहा है, और वे दो घंटे तक खेलते रहेंगे यहाँ पे दिया हुआ है। बट एक प्रकार यही है कि मतलब यहाँ पे वही है कि वो दो घंटे से खेलते रहे, वो दो घंटे तक खेलते रहेंगे के लिए भी, तक के लिए भी यहाँ पे फॉर का यूज किया गया है।
यहाँ पे से के लिए आप देख सकते हो, यहाँ पे क्या है कि सिंस का यूज हुआ है, जबकि यहाँ पे जो है फॉर का यूज हुआ है। तो आप इसमें कंफ्यूज हो, आपको डाउट हो सकता है कि कहाँ पे हम सिंस यूज करेंगे, कहाँ पे हम फॉर यूज करेंगे। तो सबसे पहले इसे हम देख लेते हैं। तो जहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम होगा, पॉइंट ऑफ टाइम मतलब एक पॉइंट होगा, जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए चार बजे से है, मतलब एग्जैक्ट टाइम की जब बात की जाएगी तब हम सिंस का यूज करेंगे। जैसे एक और कुछ एग्जांपल्स देखते हैं यहाँ पे, वह पाँच बजे से है तो सिंस का यूज होगा। दोपहर है, एक पॉइंट है, दोपहर पॉइंट, एक पॉइंट ऑफ टाइम की जब भी बात होगी तब हम सिंस का यूज करेंगे। लेकिन अगर हम बात करते हैं ड्यूरेशन का, अगर ड्यूरेशन जैसे कि पीरियड ऑफ टाइम होता है, पीरियड मतलब कुछ समय तक वो काम जारी रहता है, period of time, duration of time की अगर हम बात करते हैं तो हम वहाँ पे फॉर का यूज करेंगे। जैसे अगर हम कहते हैं दो दिन से, दो दिन से, यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे हम पीरियड की बात कर रहे हैं, दो दिन से बात कर रहे हैं, सात दिनों से, तो भी हम यहाँ पे ये पीरियड की बात कर रहे हैं। पॉइंट ऑफ टाइम अगर जैसे हम कहेंगे संडे, मंडे, ट्यूसडे से, तो ये सब पॉइंट ऑफ टाइम है। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब एक फिक्स समय से, और कोई भी काम कुछ समय लगा रहा है काम होने में, उसे हम period of time, period of time कह रहे हैं। जैसे सुबह से के लिए आप देखो, एक सुबह क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम है, तो सिंस का यूज हुआ है। और यहाँ पे दो घंटे से है, यहाँ पे ड्यूरेशन की बात करिए, दो घंटा मतलब एक समय नहीं होता है, एक दो घंटा मतलब एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे मिनट करके टाइम बनता है, ऐसे मतलब दो घंटा होता है, सेकंड से मिनट और मिनट से सेकंड बनता है। तो यहाँ पे जो ड्यूरेशन हो रहा है उसको हम पीरियड ऑफ टाइम कह रहे हैं। तो अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कुछ, अब हम सिंस और फॉर में क्लियर हो चुके हैं। अब हम बात क्या करने वाले हैं कि हमें क्या रूल फॉलो करना होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए विल या शैल का प्रयोग तो करने वाले हैं। आप यहाँ पे देखिए विल है, विल है, यहाँ पे शैल है। तो सबसे पहले तो विल, विल या शैल आने वाला है। उसके बाद have been, have been, have been, तो मतलब विल या शैल आएगा, उसके बाद हैव बीन तो आना फिक्स है। आगे भी देख सकते हैं यहाँ पे हैव बीन ही यूज होगा, यानी इसके बाद आप कंक्लूड कर सकते हैं कि यहाँ पे हम विल या विल या शैल हैव बीन का यूज करते हैं। एक बात और आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, यहाँ पे हैज़ बीन सिंगुलर है तो हैज़ बीन, या फिर पास्ट में है तो हैड, पास्ट में तो रहेगा नहीं, future का tense है, बट यहाँ पे हैव के अलावा कोई अदर जो है हेल्पिंग verb नहीं यूज हो सकता है। आप कह सकते हो कि यहाँ पे सिंगु-, अगर सिंगुलर रहेगा तो भी हमें हैव ही यूज करना है, हैव। हमें चेंजिंग किस में करना है, शैल या विल में करना है, ना कि हैव में करना है। ये तो फिक्स है, have been, have been fix है, तो इसमें हमें कोई भी चेंजिंग नहीं करना है। अब, अ, यहाँ पे अपना सारा रूल क्लियर हो चुका है।
अब हम बात कर लेते हैं फॉर्मेट के बारे में कि हम कैसे translation, जो ये फॉर्मेट है अपना, इस फॉर्मेट को हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है Friends, translation इसको हम इसके मदद से कुछ समझेंगे भी, बट अपने क्या होता है, पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर या विल या शैल लिखेंगे, और उसके बाद हमें have been तो लिखना है, बट अगर नॉट का प्रयोग हुआ रहेगा बीच में तो हैव से पहले हमें नॉट लिख देना है। This one is very important कि अगर विल या शैल के बाद have been तो हम लिखते हैं, बट अगर नॉट का प्रयोग हुआ रहेगा तो हैव से पहले, यानी विल या शैल और हैव के बीच में हमें नॉट का प्रयोग करना होता है। उसके बाद verb का फर्स्ट फॉर्म होगा और आईएनजी प्रयोग होगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे। कुछ और एग्जांपल देखते हैं और इसको हम सेट करने की कोशिश करते हैं हर जगह पे। यहाँ के मैं इसको इंटरोगेटिव में भी सेट करके दिखाऊंगा आपको। तो आप देखिए, सबसे पहले कुछ translation देखते हैं। यहाँ पे है वे दो घंटे तक खेलते रहेंगे, they will have been playing for two hours. तो यहाँ पे दे का प्रयोग हुआ है जो कि सब्जेक्ट है अपना सब्जेक्ट, उसके बाद विल का प्रयोग हुआ है, फिर have been का प्रयोग हुआ है। देखिए यहाँ पे नॉट का अगर होता तो नॉट कहाँ पे आता, हैव से पहले आता, यहाँ पे आता, लेकिन नॉट नहीं है इसलिए हम यहाँ के गैप कर देंगे और क्या लिखेंगे, they will have been playing for two hours. ठीक है, फॉर क्यों आ रहा है बता चुका हूँ कि दो घंटे तक यहाँ पे पीरियड की बात करें, ड्यूरेशन की बात की जा रही है। नेक्स्ट अब हम निगेटिव में देख लेते हैं। देखिए आप, वह दो वर्षों से दो वर्ष से कठिन परिश्रम नहीं कर रही होगी, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सी के सी है, एक बात और, यहाँ पे आई और विल और शैल का प्रयोग करना होता है आपको, मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, बट जहाँ पे आई और वी रहेगा वहाँ पे हम शैल का प्रयोग करेंगे। आई और वी, जैसे यहाँ पे वी है तो शैल का प्रयोग हुआ है, और जहाँ पे आई और वी रहेगा वहाँ पे हम शैल have been का प्रयोग करेंगे। अदरवाइज उसके अलावा कुछ भी रहेगा तो हम will have been का ही प्रयोग करने वाले हैं। यहाँ पे आप देखिए, वह दो वर्ष से कठिन परिश्रम नहीं कर रही थी तो सी विल आएगा। ठीक है, इसके बाद मैंने बताया कि have been से पहले ही नॉट आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे विल और यहाँ पे मैं जो कहने की कोशिश कर रहा था कि हैव से पहले ही नॉट आ जाएगा, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे सी विल और हैव से पहले ही नॉट आ चुका है। Have been और वर्क में I N G हमने लगा दिया, वर्किंग हार्ड, और यहाँ पे लास्ट में हम जो दो वर्ष का english जो है for two hours, for two years लिखने वाले हैं। और नेक्स्ट अब एक इंटरोगेटिव सेंटेंस का हम देख लेते हैं। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस में एक थोड़ा सा कैच है, और वो ये है कि जो ये विल या शैल है ना, इसको हम बस आगे खींच के लेके चले आते हैं। विल या शैल को क्या है कि हम आगे खींच के लेके चले आते हैं। उसके अलावा जब ये इसको अगर आप हटा दोगे तो पहले ये आ गया, दूसरे नंबर पे ये रहता है, तीसरे नंबर पे ये, चौथे नंबर पे ये, पाँचवें पे ये, छठवें पे ये, सातवें पे ये। ठीक है, अगर नॉट नहीं रहेगा तो हम नॉट की english नहीं लिखते हैं। अब आगे कुछ देख लेते हैं। यहाँ पे तो रूल हम समझ गए। अब इंटरोगेटिव सेंटेंस में आप देखिए क्या होता है। यहाँ पे दो टाइप के सेंटेंसेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। एक तो ये जहाँ पे क्या से शुरू होंगे सेंटेंस, जैसे आप ये पहला दूसरा तीसरा देख रहे हो। उसके अलावा एक जो टाइप, जो दूसरे टाइप का सेंटेंस होता है उसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो बीच में आता है, क्यों।
जैसे यहाँ पे कितने आया हुआ है, यहाँ पे कहाँ, ठीक है। तो सबसे पहले अगर इस टाइप का सेंटेंस रहेगा क्यों, कितने और कहाँ, और कितने को भी हम किनारे रखते हैं, क्यों और कहाँ, इस टाइप का अगर बीच में आ जाता है तो सबसे पहले english हम देखिए यहाँ पे कहाँ है तो सबसे पहले हमने वेयर की english लिखी है और क्यों तो हमने वाई लिखा हुआ है, ठीक है। तो हमें ये काम करना होता है, सबसे पहले जो क्वेश्चन वर्ड है उसकी english लिखते हैं, लेकिन अगर सबसे पहले आ जाए तो विल या शैल को हम सबसे आगे लेते आते हैं। ये थोड़ा सा कैच है यहाँ पे, आप ध्यान दीजिएगा कि जब क्या से शुरू होगा तो विल या शैल को हम आगे लेते आएंगे, लेकिन अगर बीच में होगा तो उस वर्ड की english सबसे पहले लिखेंगे, उसके बाद आप वर्ड की सबसे पहले english लिखोगे, उसके बाद विल या शैल आ जाएगा। उसके विल या शैल जो है आने के बाद यहाँ से अपना जो है स्टार्ट हो जाएगा। विल या शैल को फिर हम यहाँ पे आगे कर ही दे रहे हैं, इसमें भी बस अंतर इतना है कि हम यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड को पहले लिख रहे हैं। थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ हल्का सा और। देखिए यहाँ पे, क्या हम उसका इंतज़ार सुबह से करते रहेंगे, क्या हम उसका इंतज़ार सुबह से करते रहेंगे, क्या आया है तो हम सबसे पहले शैल को आगे कर देंगे, शैल को आगे कर देंगे और उसके बाद हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो विल या शैल को आगे कर दे, फिर सब्जेक्ट लिखना है, तो वी लिखा हमने। इसके बाद नॉट दिया नहीं है तो फिर उसके बाद नॉट लिखेंगे नहीं, उसके बाद हैव बीन लिखना है और उसके बाद verb का फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी लगा देना है, ठीक है। ये आपका समझ में आ गया होगा। यहाँ पे भी सेम वही करना है, सबसे पहले बस आप देखिए विल को आगे लेके चले आना है, विल आगे आगे आ चुका है, उसके बाद सब्जेक्ट लिखा है, फिर हैव लिखा है, फिर बीन लिखा है, फिर verb का फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा दिया है। विल को सबसे पहले आगे खींच के लेके चला आना, चले आना है और उसके बाद सब्जेक्ट, फिर उसके बाद जो अपना हैव बीन और verb का फर्स्ट फॉर्म है ये आ जाएगा। बस इसमें जो बीच में आ जाएगा वहाँ पे हम उस क्वेश्चन वर्ड की english भी लिख देते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। इस वाले में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि हाउ मेनी के बाद हम तुरंत जैसे इस टाइप का आएगा how many, how much, whose, which, इस टाइप का अगर वर्ड आपको देखने के लिए मिलेगा तो उसका जो नाउन है उसको भी आपको उसके साथ ही लिखना होगा, तब जाके आप विल लिख सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और translation करके कुछ देख लेते हैं। सबसे पहले वह लड़की एक घंटे से पत्र लिखती रहेगी। अब आप देखिए एक घंटे से ड्यूरेशन की बात की जा रही है तो हम इसमें क्या यूज करने वाले हैं, फॉर का यूज करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि ये ड्यूरेशन चल रहा है, पीरियड चल रहा है। तो फिर वह लड़की, तो हम लिखेंगे डैट गर्ल, उसके बाद विल हैव बीन तो अपना आ ही जाएगा क्योंकि गर्ल के आई और वी के साथ ही शैल का प्रयोग होगा, वरना विल का ही प्रयोग होगा। तो that girl will have been, उसके बाद पत्र लिखती रहेगी, राइटिंग लिखती रहेगी, राइटिंग और लेटर, और उसके बाद एक घंटे की english आ जाएगी फॉर एन आवर, ठीक है। नेक्स्ट है, क्या यह लैंप दो घंटे से जल रहा होगा। सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट है कि क्या पहले आया है।
क्या पहले आया है तो हम सबसे पहले विल या शैल को आगे लेते आएंगे, फिर जाके सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर उसके बाद have been और फिर verb का फर्स्ट फॉर्म का आई एन यूज करने वाले हैं। तो क्या यह लैम्प दो घंटे से जल रहा है, हमने आगे ला दिया विल को, उसके बाद यह लैम्प की बात करी गई है तो सब्जेक्ट हो गया अपना this lamp. फिर have been आने के बाद यहाँ पे अपना verb आया है बर्निंग, मतलब जलना, I N G लगा दिया है और यहाँ पे दो घंटे से बात की जा रही है इसलिए फॉर का यूज किया गया है। नेक्स्ट है, वो आधी रात से क्या सोच रहा होगा। आधी रात से मतलब यहाँ पे क्या है, आधी रात का english होता है मिडनाइट, यहाँ पे दिया हुआ है। तो वह आधी रात से क्या सोच रहा होगा, यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे आप देखिए क्या आया है बीच में, मतलब स्टार्टिंग में नहीं है, बीच में आया। तो सबसे पहले हम इसी की english लिखेंगे, तो क्या आ गया और क्या क्या english हो गया, what, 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 ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना होता है, व्हाट के बाद हमें विल या शैल को आगे लेके आना होता है, उसके बाद जाके हम सब्जेक्ट लिखते हैं। इंटरोगेटिव में हमेशा विल या शैल आगे आ जाता है और सब्जेक्ट बाद में चला जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि आप देखिए जो अपना सेंटेंस है यहाँ पे क्या के बाद विल या शैल को जब हम आगे लाएंगे तो वो होना चाहिए। तो यहाँ पे जो हमने लिखा हुआ है what he will have been thinking since midnight, यहाँ पे ये गलत है। और गलत क्यों है, वो गलत इसलिए है क्योंकि आपको व्हाट के बाद विल लिखना था। विल क्यों लिखना था, क्योंकि जब आप विल या शैल को आगे लेके आओगे फिर जाके सब्जेक्ट लिखोगे, तो what will he have been thinking since midnight, आपको ये लिखना था। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, मैं दो घंटे तक इन लड़कों को पढ़ाता रहूँगा। simple सेंटेंस है, मैं दो घंटे तक इन लड़कों को पढ़ाता रहूँगा। तो आप देखिए मैं दो घंटे तक, घंटे तक आ गया, दो घंटे तक, तो फॉर का यूज होगा। तो आई के साथ क्या प्रयोग करना है, यहाँ पे शैल का प्रयोग करना है। तो I shall have been, I shall have been teaching इन दो लड़कों को मैं दो घंटे तक, तो यहाँ पे आई के साथ शैल का प्रयोग होगा ना, शैल के बाद have been आ ही जाएगा। I shall have been teaching these boys, अगर स्टूडेंट विद्यार्थी रहता तो स्टूडेंट लिखते हैं, तो हम यहाँ पे लड़कों के लिए बॉयज लिख दे रहे हैं। तो I will have been teaching these boys for two hours. तो आप यहाँ पे देख सकते हो अपना जो सेंटेंस है, I shall have been teaching these students for two hours. Next है, मेरे पिताजी नौकर को आधे घंटे तक क्यों पीटते रहेंगे। देखिए यहाँ पे बीच में आया है क्यों, तो सबसे पहले आ जाएगा वाई। फिर हम क्या करते हैं, ऐसे लिखते हैं ना, why my father will have been beating to servant till, till नहीं, टिल देखिए तक का यूज हुआ है तो हाफ एन आवर, आप टिल हाफ एन आवर ऐसे ऐसे लिख दिया जाता है। आपको लगेगा कि ये सही है, बट अगेन इस इस बार भी मैं यहाँ पे ये गलत है। और गलत क्यों है, क्योंकि जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे इंटरोगेटिव में हमेशा विल के बाद ही आएगा सब्जेक्ट, ठीक है। तो why will my father, why के तुरंत बाद यहाँ पे विल आ जाएगा। Why will my father have been beating, यहाँ पे हैज नहीं प्रयोग होगा, ध्यान रखने वाली बात है। तो why will my father have been beating to servant, और टिल भी नहीं यूज होगा, तक भले लिखा हुआ है बट हम टिल की english फॉर ही लिखेंगे।
टिल की english हम फॉर ही लिखेंगे, फॉर हाफ एन आवर। ठीक है, नेक्स्ट है गाय गाय गायें चार बजे से मैदान में घास नहीं चरती रहेंगी। गायें चार बजे से मैदान में घास नहीं चरती रहेंगी। यहाँ पे निगेटिव सेंटेंस है, तो गायें का english हो गया काउज। उसके बाद will not have been, will not घास चरने का होता है ग्रेजिंग, काउज will not, देखिए विल नॉट जो है ये हैव से पहले आएगा, ये इंपॉर्टेंट है बस। तो cows will not have been grazing और मैदान में तो इन द फील्ड हो गया। और चार बजे से एक पॉइंट की बात की जा रही है तो सिंस फोर ओ क्लॉक का यूज होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं, हम चार घंटे तक उपन्यास नहीं पढ़ते रहेंगे, फिर निगेटिव सेंटेंस है, तो वी के साथ क्या प्रयोग होगा, शैल का प्रयोग होगा। Simple सा, we shall have not been, we shall have not been reading novel for four hours, we shall not have been reading novel for four hours. ठीक है, simple सेंटेंस है, मतलब टफ नहीं है। नेक्स्ट है, वह लड़की दो घंटे से क्या कर रही होगी, वह लड़की दो घंटे से क्या कर रही होगी, तो यहाँ पे क्या की english सबसे पहले लिखेंगे, तो क्या की english क्या हो गया, व्हाट। ठीक है, व्हाट, उसके बाद हम विल को आगे लेके चले आते हैं, व्हाट विल, उसके बाद लिखते हैं सब्जेक्ट, वह लड़की, what will that girl, what will that girl. अब उसके बाद हम लिखते हैं have been doing for two hours. तो पहली बात तो यहाँ पे अगेन मैंने वही मिस्टेक जानबूझ के किया है, क्योंकि ऐसा बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, और वो इम्पोर्टेंट ये है कि विल जो है व्हाट के तुरंत बाद आएगा, तुरंत बाद आएगा। ठीक है, तो Friends यहाँ पे विल को पहले हम लिख देना है, जैसे यहाँ पे विल पहले आ जाएगा सब्जेक्ट से, उसके बाद नॉर्मल ये सेंटेंस चला जाएगा, what will that girl have been doing for two hours. For क्यों आ रहा है आपको पता है, दो घंटे से की बात हो रही है, ड्यूरेशन की बात हो रही है, पीरियड की बात हो रही है। तो Friends इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।